Hello student, how are you? I hope आप सभी ठीक होंगे। तो आज से हम एक्सरसाइज सिक्स ई के क्वेश्चन नंबर सेवन से आपको बताएंगे। ओके बेटा, देखिए क्या कह रहा है। कह रहा है two numbers are in the ratio four is to five. If thirty is subtracted from each of the numbers the ratio becomes one is to two, find the numbers. आसान क्वेश्चन है बेटा, देखो कैसे करेंगे। सॉल्यूशन, आप उन नंबर्स को क्या मान लोगे बेटा, जो इस नंबर की ये बात कर रहा है उसको आप एक्स और वाई मान लोगे, ठीक है। तो आप यहाँ पे लिखोगे let the numbers be X and Y. Clear है बेटा? उसके बाद समझेंगे ए टी क्यू यानी अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन। क्वेश्चन में क्या कह रहा है कि दो नंबर का रेशियो कितना है, फोर इज टू फाइव है। तो यानी कि एक्स अपॉन वाई कितना दिया है, फोर अपॉन में फाइव दिया है। क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो, फाइव एक्स ये हो जाएगा फोर वाई, तो five x is equal to four y. Four y को आप लेफ्ट हैंड साइड में शिफ्ट कर दो तो हो जाएगा फाइव एक्स माइनस में four y is equal to zero. Clear है अच्छे से? ओके चलिए, फोर वाई को लेफ्ट हैंड साइड ले गए तो माइनस फोर वाई हो गया। क्लियर है ना? अच्छा, इसके बाद क्या कह रहा है, कह रहा है if thirty is subtracted from each of the numbers. कह रहा है एक्स और वाई में से अगर थर्टी थर्टी को माइनस कर दिया जाए दोनों में से तो रेशियो कितना हो जाता है, वन इज टू टू हो जाता है। यानी सेकंड केस क्या कह रहा है कि एक्स में से थर्टी माइनस करो, वाई में से भी थर्टी माइनस करो, तो आंसर कितना हो जाता है, वन इज टू टू हो जाता है। ठीक है, वन अपॉन में टू हो जाता है। क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो, टू को एक्स से करेंगे तो हो जाएगा टू एक्स माइनस टू को थर्टी से करेंगे तो हो जाएगा सिक्सटी, वाई को वन से करेंगे तो वाई ही रहेगा, माइनस थर्टी को वन से करेंगे तो माइनस थर्टी हो जाएगा। ठीक है, माइनस वाई को इधर ले आएंगे, माइनस सिक्सटी को उधर भेज देंगे, तो टू एक्स, वाई को इधर लाएंगे तो माइनस वाई हो जाएगा, माइनस थर्टी, माइनस सिक्सटी को उधर ले जाएंगे तो प्लस सिक्सटी हो जाएगा। तो हो जाएगा two x minus y is equal to minus plus minus sixty में से थर्टी को माइनस करेंगे तो हो जाएगा थर्टी। ये हो गई आपकी क्वेश्चन नंबर टू। अब दोनों को सॉल्व कर लो एक साथ, लिख के आंसर आ जाएगा। चलिए कर लेते हैं, देखेंगे क्या आएगा।
फाइव एक्स माइनस में four y is equal to zero, two x minus में y is equal to thirty. अब देखो फर्स्ट इक्वेशन में y का कोफिशिएंट माइनस फोर है, सेकेंड इक्वेशन में कुछ नहीं दिया, इसका मतलब क्या है, y का कोफिशिएंट माइनस वन है क्योंकि आगे माइनस लगा है। तो इसको अगर हम सेकेंड इक्वेशन को फोर से मल्टीप्लाई कर दें तो इस केस में भी क्या हो जाएगा, y का कोफिशिएंट माइनस फोर हो जाएगा। चलिए ये हो जाएगा फाइव एक्स माइनस में four y is equal to zero, two four ज़ा हो जाएगा एट, साथ में एक्स, टू फोर को माइनस फाइव से करेंगे तो हो जाएगा माइनस फोर वाई, और फोर को थर्टी से करेंगे तो हो जाएगा वन ट्वेंटी। ये माइनस फोर वाई है तो हो जाएगा प्लस फोर वाई, ये प्लस एट एक्स है तो हो जाएगा माइनस एट एक्स, ये प्लस वन ट्वेंटी है तो हो जाएगा माइनस वन ट्वेंटी। ठीक है, minus four y plus four y ख़त्म। फाइव एक्स माइनस में एट एक्स तो हो जाएगा माइनस थ्री एक्स और ये हो जाएगा माइनस वन ट्वेंटी। क्लियर है, माइनस साइन से माइनस साइन कैंसिल आउट हुआ। ओके, एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी, वन ट्वेंटी, थ्री जो है अपॉन में आ जाएगा, थ्री वन ज़ा थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व, एक ज़ीरो बचा है तो ज़ीरो लगा देंगे। तो एक्स की वैल्यू कितनी आ गई बेटा, फोर्टी आ गई। अब जो x की वैल्यू फोर्टी आई है ना, उससे उठा के आप इक्वेशन वन में पुट कर दो, आंसर आ जाएगा आपका। ठीक है, तो यहाँ पे देखो क्या हो जाएगा, five into forty minus four y को इधर भेज दो तो हो जाएगा फोर वाई। अब देखो फोर को इधर शिफ्ट कर दो, फाइव इंटू फोर्टी अपान में four is equal to y, four one ज़ा फोर टेन ज़ा फोर्टी, फाइव को टेन से मल्टीप्लाई कराओगे तो वाई की वैल्यू कितनी आ जाएगी, फिफ्टी आ जाएगी। क्लियर है अच्छे से, यानी x की वैल्यू फोर्टी आ गई, y की वैल्यू कितनी आ गई, y की वैल्यू फिफ्टी आ गई। तो स्टूडेंट देखेंगे क्वेश्चन नंबर एट हमसे हमारा क्या कह रहा है, कह रहा है if the numerator of a fraction is increased by two and denominator is decreased by one, it becomes two by three. If the numerator is increased by one and denominator is increased by two, it becomes one by three. Find the fraction. ठीक है, आसान क्वेश्चन है बेटा, देखो कैसे करेंगे सोल्यूशन, समझेंगे बेटा इसको थोड़ा सा। ठीक है, देखो न्यूमरेटर को आप क्वेश्चन में क्या मान लो, न्यूमरेटर को मान लो बेटा x, ठीक है, और डिनोमिनेटर को क्या मानो, डिनोमिनेटर को मानो आप y। ठीक है, उसके बाद यहाँ पे लिखेंगे ए टी क्यू क्वेश्चन के हिसाब से। अब पढ़ो ज़रा, कह रहा है न्यूमरेटर में अगर आप टू को बढ़ा दो और डिनोमिनेटर में को वन से घटा दो तो आप हो जाते हो, यानी आपका जो फ्रैक्शन है वो हो जाएगा टू बाई थ्री। चलो ठीक है, न्यूमरेटर को हमने टू से बढ़ा दिया, डिनोमिनेटर को वन से कम कर दिया, कितना हो गया फ्रैक्शन आपका two by three. Cross multiply कर दो, थ्री को एक्स से करेंगे तो हो जाएगा थ्री एक्स, थ्री को टू से करेंगे तो हो जाएगा सिक्स, टू को वाई से करेंगे तो हो जाएगा टू वाई, माइनस वन को टू से करेंगे तो हो जाएगा माइनस टू, हो जाएगा थ्री एक्स प्लस टू को इधर ले आएंगे तो हो जाएगा minus two y, plus two y को इधर ले आएंगे तो हो जाएगा minus two y, minus two minus six हो जाएगा, तो थ्री एक्स माइनस में two y is equal to हो जाएगा माइनस एट। ये हो गया आपकी क्वेश्चन नंबर वन। क्लियर है? अब सेकेंड केस पढ़ते हैं। कह रहा है if the numerator is increased by one, यानी न्यूमरेटर को वन से बढ़ा दिया, and the denominator is increased by two, denominator को टू से बढ़ा दिया, तो आपका फ्रैक्शन कितना हो जाता है, वन बाय थ्री हो जाता है। क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो इसको भी, तो ये हो जाएगा थ्री एक्स प्लस में थ्री, वाई प्लस टू को वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो हो जाएगा वाई प्लस टू, इधर ले आओ, जाएगा three x minus y is equal to two minus three, ठीक है, तो जाएगा three x minus y is equal to minus one. ये हो गया आपकी क्वेश्चन नंबर टू। दोनों को लिख के सॉल्व कर लो एक साथ, चलिए यहाँ पे कर लेते हैं, ठीक है, समझना बेटा। तो ये जाएगा थ्री एक्स माइनस में two y is equal to minus eight, ये हो गया थ्री एक्स माइनस में y is equal to minus one. Solve कर लीजिए। अब देखो ये प्लस थ्री एक्स है तो माइनस थ्री एक्स कर देंगे, प्लस वाई है तो माइनस, सॉरी माइनस वाई है तो प्लस वाई कर देंगे, माइनस वन है तो प्लस वन कर देंगे। Three x minus three x ख़त्म हो गया, minus two y plus y, तो आंसर आएगा minus y, minus eight plus one answer आएगा माइनस सेवन, माइनस साइन से माइनस साइन कैंसिल आउट हो गया, वाई की वैल्यू कितनी आ गई, सेवन आ गई। अब जो वाई की वैल्यू सेवन आई है ना, उसको उठा के चाहे आप इक्वेशन वन में पुट करो चाहे टू में पुट करो, आपको आंसर मिल जाएगा। क्लियर है? चलिए इक्वेशन टू में पुट कर देते हैं, यहाँ पे उठा के, ठीक है, तो हो जाएगा थ्री एक्स माइनस में seven is equal to minus one, इसको इधर भेज दो, तो हो जाएगा three x is equal to minus one plus six, तो हो जाएगा three x is equal to, अच्छा माफ़ करिएगा, माइनस वन प्लस सेवन होगा ना बेटा, इसका आंसर कितना आएगा, अब आएगा आंसर प्लस सिक्स, तो एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी, सिक्स अपॉन में थ्री, थ्री वन ज़ा थ्री टू ज़ा। अगर दिखाई नहीं दे रहा है तो मैं इसको थोड़ा ऊपर कर देता हूँ, ठीक है ना, तो एक्स की वैल्यू कितनी आ गई यहाँ पे, टू आ गई, ठीक है। अच्छा फ्रैक्शन आपका क्या होता है, फ्रैक्शन होता है न्यूमरेटर अपॉन में डिनोमिनेटर। न्यूमरेटर को आपने एक्स माना था, डिनोमिनेटर को वाई माना था। न्यूमरेटर आपका टू आया है एक्स की वैल्यू, डिनोमिनेटर आया है सेवन। फ्रैक्शन आपसे पूछा था, आपने फ्रैक्शन क्वेश्चन में बता दिया। क्लियर है अच्छे से? चलिए इसके बाद अपना नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे, समझना थोड़ा सा, ओके। चलिए क्वेश्चन नंबर नाइन देखो, कह रहा the sum of numerator and denominator of a fraction is equal to seven, four times the numerator is eight less than five times the denominator, find the fraction. आसान क्वेश्चन है बेटा, देखो सोल्यूशन। न्यूमरेटर को आप क्या मानोगे? न्यूमरेटर को आप मानोगे एक्स, डिनोमिनेटर को, डिनोमिनेटर को क्या मानोगे बेटा? डिनोमिनेटर को मानोगे वाई, ठीक है। तो कह रहा है न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर का जो सम है वो सेवन दिया है, यानी क्वेश्चन के हिसाब से A T Q according to question जो x प्लस वाई है वो कितना दिया है? वो दिया है सेवन। ये हो गया आपकी क्वेश्चन नंबर वन। क्लियर है अच्छे से? अब देखो कह रहा है four times the numerator, numerator का चार गुना जो है वो डिनोमिनेटर के पांच गुना से आठ कम है, ठीक है। यानी समझो मेरी बात, न्यूमरेटर का चार गुना यानी x का फोर टाइम जो है ये डिनोमिनेटर के फाइव टाइम्स है, यानी डिनोमिनेटर का फाइव टाइम्स कितना होगा? फाइव वाई। उससे कितना कम है बेटा? उससे कितना कम है? उससे आठ कम है। उससे कितना कम है? उससे आठ कम है, यानी four x is equal to five y minus eight. देखो न्यूमरेटर का चार गुना डिनोमिनेटर के पाँच गुना के आठ कम है, तो यानी माइनस एट कर देंगे, ठीक है। इसको इधर ले आओ तो ये हो जाएगा फोर एक्स, फाइव वाई को लेफ्ट हैंड साइड में ले जाओगे तो हो जाएगा minus five y is equal to minus eight. ये क्वेश्चन टू हो गई। सॉल्व कर लो दोनों को, आंसर आ जाएगा। तो x plus y is equal to seven दिया है, four x minus five y is equal to minus eight दिया है, ठीक है। अगर आप पहली इक्वेशन को, पहली इक्वेशन को किससे मल्टीप्लाई कर दें, फाइव से मल्टीप्लाई कर दें, तो देखो आपको क्या मिलेगा, हो जाएगा फाइव एक्स प्लस में five y is equal to thirty five, ये हो जाएगा फोर एक्स माइनस में five y is equal to minus eight. Solve कर लो, माइनस प्लस ख़त्म, plus five y minus five y, ये कितना हो जाएगा आपका फाइव एक्स प्लस में फोर एक्स का आंसर कितना आएगा, नाइन एक्स आएगा। अब देखो थर्टी फाइव में से आप एट को माइनस करोगे तो मेरे ख्याल से ट्वेंटी सेवन आएगा, नाइन वन ज़ा नाइन थ्री ज़ा, तो एक्स की वैल्यू कितनी आ गई, थ्री आ गई। अब जो एक्स की वैल्यू आई है ना उसको उठा के इस इक्वेशन में पुट कर दो, पहली वाली इक्वेशन में, ठीक है। तो आप लिखोगे put, put x is equal to three in equation one, तो एक्स की जगह पे थ्री पुट करेंगे तो three plus y is equal to seven हो जाएगा। इक्वेशन वन ये है, ठीक है, एक्स की जगह पे थ्री पुट किया है तो वाई की वैल्यू कितनी आ जाएगी, प्लस थ्री उधर शिफ्ट होगा तो माइनस थ्री हो जाएगा और सेवन माइनस थ्री तो फोर आएगा, तो वाई की वैल्यू कितनी आ गई, फोर आ गई, ठीक है। तो बेटा फ्रैक्शन कितना हो जाएगा, फ्रैक्शन होता है बेटा न्यूमरेटर अपॉन में डिनोमिनेटर। न्यूमरेटर था एक्स, डिनोमिनेटर है वाई। न्यूमरेटर आया एक्स आपकी वैल्यू आई है आपकी थ्री और वाई की वैल्यू आई है फोर। क्लियर है बेटा अच्छे से? ओके स्टूडेंट, अगर आपको वीडियो पसंद है तो इसको लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और इस वीडियो को उन बच्चों तक ज़रूर पहुंचाएं जो कोचिंग को अफोर्ड नहीं कर सकते। Thank you.